हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कन्वेंशनल LOCO में लगा हुआ दो auxiliary motor M V R H and M P H का काम क्या है एंड उसका पोजीशन क्या है। तो पहले हमारा M V R H and M P H दो कहाँ पे रहेगा, हमारा एच टी टू कंपार्टमेंट में रहेगा। तो देखिए, ये मान लीजिए एक Locomotive है, तो Locomotive का इस तरफ हो गया हमारा कैब वन, कैब वन का पीछे हमारा जो पार्ट रहता है वो सेक्शन को हम लोग बोलता है मोटर चेस्ट नंबर वन, उसके पीछे बोलता है एच टी वन, उसके पीछे ये हो गया एच टी टू, ये हो गया एच टी थ्री एंड ये हो गया motor chest number two and इसके पीछे ये इस तरफ हो गया कैब टू। ठीक है, तो एक थ्री डी से बनाने का कोशिश कर रहा हूँ, तो देखते हैं। तो ये मोटर चेस्ट नंबर वन हो गया। तो M V R H and M P H हमारा रहेगा एच टी टू कंपार्टमेंट में, तो इसमें रहेगा। तो ये जो MPH मोटर ये क्या करता है ना, हमारा LOCO में MPH क्या करता है ना, हमारा LOCO में जो ट्रांसफार्मर रहता है वो ट्रांसफार्मर का जो ऑयल रहेगा वो ऑयल को वो सर्कुलेट करेगा, सर्कुलेट करेगा। और ये MVRH जो रहेगा वो जो सर्कुलेट कर रहा है वो तेल को ठंडा करेगा, ये MVRH जो कि ना एक ब्लोअर है। दोनों कहाँ पे लगा रहेगा, एच टी टू में। तो MPH क्या करता है, हमारा LOCO का नीचे ट्रांसफार्मर रहता है, वो ट्रांसफार्मर के अंदर क्या रहेगा, ट्रांसफार्मर वाइंडिंग रहेगा, वाइंडिंग तेल में डूबा हुआ रहेगा। ठीक है, इसके अंदर तेल रहेगा। तो LOCO का अंदर जो तेल रहेगा वो एच टी टू में हमारा क्या रहेगा, एक मोटर रहेगा जिसको हम लोग बोलते हैं MPH। तो MPH क्या करेगा, ये ट्रांसफार्मर का ऑयल को ये खींचेगा यहाँ से, इसको ऊपर में ले आएगा ये MPH। और एक कॉरिडोर टू है, इस तरफ कॉरिडोर टू, इस तरफ कॉरिडोर वन हो गया। तो कॉरिडोर टू के तरफ एक रेडिएटर लगा रहेगा जिसमें ये खींचा हुआ तेल को ये रेडिएटर में भेजेगा और रेडिएटर के अंदर ट्यूब दिया हुआ है, तो ट्यूब में वो सर्कुलेट होगा और रेडिएटर से ये फिर से ट्रांसफार्मर में चला जाएगा। ठीक है, तो किस तरफ आया वो, इस तरफ आया, इस तरफ आया, इस तरफ गया, रेडिएटर में सर्कुलेट किया, उसके बाद ये फिर से ट्रांसफार्मर में चला गया।
तो MPH का काम होता है यही, ये ट्रांसफार्मर का तेल को सर्कुलेट कर रहा है एंड फिर से सर्कुलेट करके ट्रांसफार्मर में भेजता है। और जो MVRH रहता है तो MVRH MPH के पीछे रहता है। तो MVRH क्या करता है, हमारा ये जो रेडिएटर है तो इस तरफ से हवा को खींचता है, ठीक है, इस तरफ से खींच के ये क्या करता है, ऊपर में आरपीएस एक रेजिस्टेंस का कोल बॉक्स रहता है, सी ओ डब्ल्यू एल। तो कोल बॉक्स में क्या रहता है, जो ट्रैक्शन मोटर का आरपीएस रेजिस्टेंस रहता है। कितना रेजिस्टेंस रहेगा, सिक्स रेजिस्टेंस रहेगा ये कोल बॉक्स में। वो आरपीएस रेजिस्टेंस का कोल बॉक्स में वो क्या करता है, खींचा हुआ जो एयर है उसको इसमें भेजेगा। तो क्या करेगा, इस तरफ जब हवा जाएगा ये रेडिएटर के पास करके जाएगा, तो रेडिएटर के टच करके जब हवा पास करेगा वो रेडिएटर को ठंडा करेगा। पाइप के अंदर हमारा ऑयल है बट उसके सरफेस से तो ये एयर कांटेक्ट होके जा रहा है, तो इसके इसी टाइम क्या करेगा, वो पाइप को ठंडा करेगा, तो हमारा तेल भी ठंडा होगा। और खींचा हुआ जो एयर है वो भेजेगा ये कोल बॉक्स में। तो कोल बॉक्स में अंदर सिक्स आरपीएस रेजिस्टेंस रहेगा और रेजिस्टेंस को भी साथ में ठंडा करेगा। तो हमारा MVRH हमारा जो रेडिएटर रहेगा वो रेडिएटर को भी ठंडा करेगा एंड आरपीएस रेजिस्टेंस को भी ठंडा करेगा कोल बॉक्स के अंदर। तो ये दोनों का काम ये हो गया। तो MPH सही से काम कर रहा है कि नहीं ये जानने के लिए हमारा MPH का रिले दिया हुआ है, वो है QPH। तो QPH हमारा MPH का इंस्पेक्शन करता है एंड MVRH जो ब्लोअर है उसका रिले दिया गया है हमारा QVRH। ये रिले हमारा QVRH का काम को देखता है, सही से काम कर रहा है कि नहीं, ये QVRH उसको जज करता है। तो MPH कब स्टार्ट होगा, हमारा locomotive जब एनर्जाइज किया है तब आर नो स्टार्ट हुआ, तो आर नो का स्टार्ट होने से ये MVRH उसके साथ डायरेक्ट जुड़ा रहेगा। तो आर नो स्टार्ट होने का मीन्स ये MPH हमारा स्टार्ट हो गया। बट MVRH कब स्टार्ट होगा, हमारा LOCO में लगा हुआ जो बी एल बॉक्स है उसमें एक B L V M T switch है, ये B L V M T दबाने से हमारा MVRH चलना शुरू होगा। ये MPH हमारा डायरेक्ट मोटर है इसीलिए इसका कोई कॉन्टेक्टर नहीं रहेगा, बट MVRH हमारा डायरेक्ट नहीं है, ये इसके लिए हमारा रिमोटली कंट्रोल एक स्विच दिया गया है LOCO में जो कि ना BLVMT है, इसीलिए इसका एक कॉन्टेक्टर रहेगा जो कि ना C107। तो इस C107 contactor close होने से हमारा MVRH चलेगा और जब हम लोग BLVMT दबाने से ये C107 close होगा और ये क्या करेगा, यहाँ से हवा को खींचेगा और खींच के ऊपर में देगा कोल बॉक्स में और कोल बॉक्स के अंदर RPS resistance को ठंडा करेगा। तो ये रहेगा ये HT2 compartment के अंदर। पहले इस तरफ वॉल में लगा रहेगा MPH और अंदर के रहेगा MVRH और यहाँ पे रहेगा ये रेडिएटर और नीचे में रहेगा ट्रांसफार्मर। तो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस किया जो कन्वेंशनल locomotive में लगा हुआ MVRH and MPH का काम। तो ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट कोई वीडियो में नेक्स्ट कोई टॉपिक के साथ।